Hello everyone, good morning, welcome to my channel. और आज है जुलाई 22 तारीख 2021। तो अभी सुबह का टाइम हो रहा था और मैं ना यहाँ पे सूजी का जो उपमा होता है वही यहाँ पे बनाने के लिए तैयारी कर रही हूँ। और सूजी को मैं डाल दी हूँ कढ़ाई पे और उसको अभी मैं पहले भून लूँगी अच्छे से।
और अभी ये भून चुका है तो मैं साइड में एक प्लेट में निकाल दूँगी सारा सूजी को। तो यहाँ पे ना मैं मतलब कि बनाऊँगी, शेयर करूँगी आप सभी से ब्रेकफास्ट क्या बना रही हूँ, ऐसे सोच रही थी। लेकिन घर पे ना सरसों थे ना मिर्च थे, सूखी वाली मिर्च भी नहीं थी और हरी वाली मिर्च भी नहीं थी। तो मैं सोची कि क्या बनाऊँगी, किस तरह से बनाऊँगी जो आप सभी से शेयर करूँ, ऐसे सोच के फिर मैं नहीं शेयर की थी। और अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ना मैं बस यहाँ पे जो सूखी वाली थोड़ा सा जो कच्चा वाला हरा मिर्च रहता है ना, वो सूख जाता है तो कैसे लगता है, वही वाला था तो मैं यहाँ पे डाली थी। और थोड़ा सा हल्दी डाल के फिर कड़ी पत्ता डाल के इस तरह बनाई थी और चीनी डाली थी थोड़ा सा, और मीठा वाला इसी तरह बनाई थी मैं। और शेयर भी नहीं की ये सुबह का जो ब्रेकफास्ट आज का, मैं आप सभी से शेयर नहीं की हूँ क्योंकि कुछ था ही नहीं, सरसों भी नहीं था, मिर्च भी नहीं था, तो किस तरह से बनाती, इसी वजह से नहीं शेयर कर पाई। और मैं पहले भी बोली थी आपको कि मुझे सूजी बनाना नहीं आता है, पूरा हलवा की तरह हो जाता है, जैसे खीर की तरह होता है ना उसी तरह हो जाता है, नहीं बनाना आता है, बोली थी मैं एक बार, लेकिन अब मैं सीख गई हूँ और पूरा अच्छे से बना लेती हूँ। देखिए इस तरह। और अभी यहाँ पे ना हम लोग की जो बागान है उधर मम्मी यहाँ पे जितना कचरा था, जो पपीता का जो पेड़ था उसी का पत्ता वगैरह यहाँ पे निकाल के फिर यहाँ पे जो हम लोग फेंकने जाते हैं ना टब होता है उसी पे रखी हुई हैं। यहाँ पे सारा मम्मी साफ़ कर रही थी। और बगल में साइड में छोटा-छोटा पौधा वगैरह लगाई हैं, तो वही मैं देख रही थी। और यहाँ पे जितना भी कचरा था मम्मी सारा ले गई है और छोटा-मोटा था तो वो उधर ही है। और अभी मैं आ गई हूँ घर पे। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मतलब कल रात का खाना थोड़ा बहुत बचा हुआ था, जैसे कि सब्जी, दाल या थोड़ा सा चावल, वो रात को बच जाता है तो हम लोग इसी पे ही रख देते हैं फ्रीज़ में, क्योंकि सुबह थोड़ा सा गर्म करके या चावल भी बच जाता है तो उसको फ्राई करके हम लोग खा लेते हैं। लेकिन कल बारिश बहुत हो रहा था तो उसके वजह से लाइट नहीं था और इन्वर्टर के कनेक्शन से तो ख़राब हो जाएगा ऐसे बोल रहे थे, तो हम लोग फ्रिज को ऑफ़ कर दिए थे। तो इसी वजह से ना जो सब्ज़ी और खाना था वो थोड़ा सा स्मेल करने लगा था, तो मैं यहाँ पे निकाल दी थी। और जितना भी बर्तन में थोड़ा बहुत खाना था वो सारा एक ही जगह में करके फिर बर्तन में धो दूँगी। और फिर जो बचा होगा खाना उसको लेके फिर मैं जो हम लोग की गाय गाय तो नहीं, बैल है, हम लोग तो हल बोलते हैं उसको तो उन्हीं के लिए उस पर डाल दूँगी क्योंकि हम लोग थोड़ा सा भी कोई भी खाना थोड़ा सा बच जाता है, जैसे कि चावल हो गया बच जाता है तो घर पे जो हम लोग की मुर्गियाँ हैं उन्हीं को दे देते हैं और या फिर माड़ भात या कुछ भी बच जाता है तो उसको हम लोग अपने बैल के लिए उसकी अलग सा बकेट है मतलब बाल्टी तो उसी पे उनके लिए रख देते हैं तो हो जाता है और वेस्ट नहीं होता है। और अभी यहाँ पे ना मामा जी और बुआ दोनों यहाँ पे बैठे हुए थे और जो सहजन का साग लेके आए थे ना वही यहाँ पे तोड़ रहे थे। तो मैं जो ब्रेकफास्ट था वो दे दी थी तो मामा जी तो खा लिए थे, बुआ यहाँ पे खा रही थी। और यहाँ पर देखिए मैं साग दिखा रही थी यहाँ पे। काफ़ी सारा साग था जो हम लोग चाची के यहाँ से लेके आए थे। और ये जो हम लोग के घर के सामने भी एक पेड़ है, लेकिन उसमें से नहीं तोड़े हैं क्योंकि चढ़ने पे थोड़ा सा मुश्किल होता है, नहीं चढ़ पाते हैं। तो जो लकड़ी होता है ना बड़ा वाला बाँस का, उसी से ही हम लोग निकालते हैं। लेकिन चाची के यहाँ से मामा जी लेके आए थे क्योंकि उनके वहाँ से बहुत सारा भी है और तोड़ भी लेते हैं, जल्दी से हो जाता है। और हम लोग के घर पे जो है वो तो छोटा छोटा है तो इसी वजह से हम लोग उसको नहीं तोड़े हैं। जब थोड़ा सा पेड़ बड़ा हो जाएगा तो तभी शायद तोड़ के खा सकते हैं, लेकिन अभी तो खाने के लायक नहीं हुआ है, बहुत छोटा है तो इसी वजह से। और अभी यहाँ पे मैं उठ के घर मतलब कि किचन पे चली गई थी क्योंकि पानी में चढ़ा दी थी और बहुत तेज़ से पानी पूरा उबलने लगा था, चावल नहीं लगाई थी तो वही मैं बोल के गई थी कि चावल नहीं लगाई हूँ, चावल लगा के फिर आ जाऊँगी करके। और फिर चावल मुझे लगाना था तो मैं चावल लगा दी थी और फिर फिर अभी वापस फिर से आ गई थी क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है ये जो साग है ना उसको एक एक छोटा छोटा पत्ता निकाल के उससे करने से ना बहुत लेट हो जाता है तो इसी वजह से। और अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा हेल्प कर दूँगी। और मामा यहाँ पे मुझे पूछ रहे थे कि यही वाला साग बस बनाना है कि कुछ और भी बनाओगे, ऐसे करके पूछ रहे थे। तो मैं बोली कि मुझे तो नहीं पता, मम्मी आएगी तो बताएगी तो तब देखते हैं, ऐसे करके मैं बोल रही थी तो मामा हंस रहे थे। सही में आज तक इतना दिन हो गया है, लेकिन कभी मैं मैं कभी भी मैं खुद से कोई भी सब्ज़ी नहीं बनाती हूँ, जो भी बनाती हूँ मम्मी से पूछ के ही बनाती हूँ। तो इसी वजह से हंस रहे थे मामा जी यहाँ पे। तो बस यहाँ पे साग जितना भी था हम लोग अच्छे से साफ़ करके निकाल चुके हैं। और यहाँ पे मैं दिखा रही थी क्योंकि अभी मैं बनाने चाहूँगी ना तो इसको मैं धोऊँगी नहीं मतलब कि पानी में नहीं धोऊँगी क्योंकि थोड़ा सा अजीब लगेगा आप सभी को, क्योंकि पानी में धुलने से ना इसका जो कड़वापन होता है वो आ जाता है। और वैसे भी बारिश हुआ है तो इसी वजह से पानी में नहीं धुल रहे हैं और बिना धुल के बनाने से बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और अगर चाहे तो धुल के भी बना सकते हैं, लेकिन ये साफ़ करने से पहले थोड़ा सा धुल के फिर उसके बाद इसको फिर बनाएँगे या साफ़ करके निकालेंगे छोटा छोटा पत्ता तोड़ेंगे तो और फिर उसके बाद बनाने से भी थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। सब्ज़ी मतलब कि साग, जो सहजन की साग है वही बनाऊँगी। तो कढ़ाई पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और ऑयल डालूँगी अभी।
और
फिर जो भी जैसे कि लहसुन, प्याज वगैरह, मिर्च वगैरह जितना भी था वही यहाँ पे डालूँगी। मिर्च तो घर पे ख़त्म हो गया था, बस दो ही तो बचा था जो कि मैं सुबह नहीं लगाई थी। और यहाँ पे बीच में लाइट भी चली गई थी, आप देख सकते हैं।
तो
बस यहाँ पे मैं अभी थोड़ा सा लहसुन डाल दूँगी और जिस तरह तड़का लगाते हैं ना उसी तरह ही ये वाले साग को हम लोग बनाते हैं। यहाँ पे मैं लहसुन डाल दी हूँ और फिर इसको थोड़ी देर मिलाने के बाद टमाटर डाल के फिर भून लूँगी इसको और नमक डालूँगी थोड़ा सा। और फिर ये थोड़ा सा पक जाएगा ना, हल्का सा बस कच्चा टाइप का रहेगा, पक जाएगा अच्छे से। तो फिर उसके बाद यहाँ पे साग डालूँगी और जिस तरह हम लोग दाल का तड़का लगाते हैं बस उसी तरह ही लगा करना है। और अभी यहाँ पे देखिए टमाटर सही से पक चुका है तो अभी मैं यहाँ पे डाल दूँगी साग। और फिर से बता रही हूँ, साग को नहीं धुली हूँ मैं, क्योंकि धुलने से उसका कड़वापन आ जाता है। और बारिश हुआ था इसी वजह से नहीं धुली हूँ, नहीं तो जो डंठल रहता है ना साग में, डंठल के साथ ही एक बार धो के फिर उसको अच्छे से तोड़ के फिर बना लेते हैं हम लोग। और धो के फिर बनाने से ना, धो के ही बनाते हैं काफ़ी लोग, उससे ना थोड़ा सा कड़वा लगता है। और अगर धोना है तो पहले जो डंठल रहता है ना उसी के साथ ही धो के फिर उसको साफ़ करके फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे सब्ज़ी बन चुकी है, बन चुकी है मतलब कि थोड़ा सा इसी तरह भी चलाते रहना है इसको जब तक ये अच्छे से पक जाएगा। और बस यहाँ पे बन चुका है तो मैं ऑफ़ कर दूँगी गैस और फिर साग रेडी हो गया है।
तो अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है और मैं खाना बनाने जा रही हूँ। चावल तो चढ़ा दी हूँ और दाल भी इधर बन गया है, ये दाल भी बन गया है। और एक चीज़ दिखाऊँ आपको, काफ़ी दिन से दिखाऊँगी बोल रही थी लेकिन दिखाई नहीं पा रही थी। यहाँ पर देखिए मशरूम है, ज़्यादा नहीं था शायद, उधर से लेके आई थी मम्मी, चर्च के साइड से शायद लेके आई थी और दिखाई थी मुझे कि मशरूम देखो करके। अभी नहीं हुआ है, काफ़ी लोग अभी मशरूम नहीं हुआ है तो नहीं लेने जाते, नहीं तो जंगल जाके ले आते हैं मशरूम। हम लोग के गांव के कुछ लोग हैं जो जाके ले आते हैं।
और दोपहर को मैं थोड़ा सा सो गई थी और फिर उठ के बर्तन वर्तन धो ली हूँ। बाद में दो चोटी बनाई हूँ, दो चोटी। दो चोटी बनाई थी, मन किया तो बना ली, नहीं तो गाँव में ना कोई भी देखता है तो थोड़ा सा हंसने लगता है, क्योंकि हम लोग जब छोटे छोटे थे तो तब स्कूल में बनाया करते थे। और अभी बाई चांस मैं कभी कभी बना लेती हूँ तो कोई देख, देखता है पहले ना तो थोड़ा सा स्माइल करता है, लेकिन कोई बात नहीं। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड कर रही हूँ और फिर मिलेंगे कल और एक नए और अच्छे से वीडियो में। तो तब तक के लिए चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और फिर मिलेंगे कल। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। कल मिलेंगे, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.